हाई फ्रेंट्स मैं एके सफलता आप सबों का मैं अपनी यूट्यूब चैनल एके सफलता केंपस पे फिर से स्वागत करता हूँ चलिए फ्रेंट्स पिछले लेक्चर में हम लोगों ने सर्कुलर फंशन नब्बे एन पलस माइनस ठीटा कमपाउंड एंगल मैक्सिमम और मिनमम वैलू फंशन या एक्सप्रेशन बोल सकते हैं उन सबों का कंसेप्ट सिखे थे कंसेप्ट अब क्या करते हैं उन सबों से रिलेटेट कुछ कोस्टन करते हैं जिससे आपको एक्जाम में वैनिफिट मिल सके हैं तो चलिए हम कोस्टन देखते हैं लेकिन एक बात को फिर से मैं याद करता हूँ Quadrant के बारे में अच्छा तरीका से आपको पता होना चाहिए पहली बात Compound Engle से रिलेटेड बात पता होना चाहिए दूसरी बात तीसरी बात Maximum and Minimum Value से रिलेटेड बात पता होना चाहिए आप लोगों को और चवती बात 90N plus minus theta से related इन चारों का बात अच्छी तरीका से मैंने पिसले lecture में डाला है तो प्लीज जो लोग नहीं देखें तो वें मेरे पिसले lecture को जरूर जाके देखें एक बार मैं maximum और minimum value repeat कर देता हूँ ताकि इसे क्या होता है बहुत सरा एक्जाम में कुशन आता है चलिए कैसे आता हूँ चीश सकते हैं minimum और maximum और एक बार revision कर देता हूँ मैं एक तरफ minimum मान लेना है अभी थुरा समझा रहा हूँ और एक तरफ maximum कोई पूछेगा sin theta का maximum मान कितना है तो बताये रखे थे plus 1 इसका पूछेगा तो क्या होगा minus 1 बताये थे कि sin theta और cos theta जो होता है lies between plus 1 to minus 1 उसी तरीका से कोई आप से पूछ देगा sin square theta का बताये कुछने करना एक का square अब दिखेगा square negative को भी क्या करता है positive करता है square negative को भी positive बनाता है यहां भी क्या हो जाएगा कोई पूछेगा तो क्या हो जाएगा minus 1 का करेंगे तो 1 लेकिन इसा थूरी होगा हो कि मानलीजी यह maximum b1 हो जाएगा minimum तो यहां क्या हो जाएगा भाई मेरे 0 कोई पूछेगा sin q theta बताये यह b1 1 का q1 लगा दिजेगा आप cos theta cos square theta cos q theta देखे तीनों मतलब एक sin या cos का पता कीजिए और दोनों का relation पता चला जाएगा इसका मतलब यह हुआ कि sin और cos का relation एक साथ होता है ठीक है दोस्त आप देखिए मेरे भाई 10 के बारे में कोई पूछेगा 10 का बताये क्या होता है 10 theta का mix लिया तो बताये यह plus infinity से कहां तक minus infinity तक भैरी करता है कोई पूछेगा 10 square theta बताये 10 square theta यह भी क्या होगा plus infinity plus लेकिए धिक ही minimum करेंगे माइनस infinity का स्क्वार करेंगे तो plus infinity हो जागा तो फिर वही बात हो जागा इस वाले condition के हिसाब से बस क्या करना है तो minimum बता रहा थे क्या होगा 0 कोई पूसे का इसी तरीका से 10 Q का ये भी plus infinity ये भी minus जिन लोगों को 10 पता हो गया समझ ये वही relation क्या होता है cot theta, cot square theta, cot q theta आप समझ ये बच गया सेक और कौसेक या सेक बताया थे कौसेक और सेक का क्या होता है मैक्सिमम बताये थे ये जो वहरी करता है ने कौसेक minus 1 और plus 1 के बीच का value छोड़के बादमा की सब तो maximum plus infinity इसी बोल सकते हैं इसका भी minimum minus infinity ठीका आप देखिए square करेंगे आप समझ में आएगा थुरा ध्यान देगा maximum तो plus infinity के लिए रहे कोई दिक्कत नहीं minimum पे समझे minimum पे negative में जो मान दिखनी में छोटा होता है वो value में क्या होता है बड़ा होता है तो कोई आप से पुछेगा minimum तो क्या हो जाएगा एक हो जाएगा इस तरीका से आप फिर क्यूव कर सकते हैं ये था मुख्य बाते question exam में आ रखा है कोई पुछेगा 10 plus sin square theta ये sin theta बोला कि इसका maximum या maximum ही मानते है कि maximum पुछेगा तो 10 coefficient है पहले से दे रखा है और sin theta का maximum मान क्या होता है एक अगर minimum पुछेगा तो इस तरीका से question आ सकता है exam में ठीक है तो मैं इस पर question कराता हूं पुरा concept killer हो जाएगा मैं 2-3 lecture लेके आऊँगा जो लगातार question ही चलेगा non stop तो please मेरे वीडियो को शुरू से अंतक देखिएगा तभी जाके आपको अच्छा लेगा आप एक 5 मिनट देखिए उसके बाद 6 मिनट पर नहीं देखिए चुकि mathematics है आप सुरू से अंतक देखना मैं भी इस बास दिलाता हूं कि आपका टिर्गो बहुत अच्छा हो जाएगा तो प्लीज जो लोग सब्सक्राइब नहीं किये मेरे यूट्यूब चैनल लेके सफलता है केंपस को सब्सक्राइब करें शाथ में वे लाइक अंदवाए और सेयर लाइक कॉमेंट जरूर करें तो चली दोस्त कुस्टन की और टॉपिक है प्रॉब्लम बेस्ट रांट ट्रिक्नोमेट्री आज जो भी कुस्टन होगा आज के कलास में यानि आज के लेक्चर में वो सभी मिक्स टिर्गो का कंसेप्ट चलेगा तिसमें एक वार रिपीट करता हूँ कि पूरे लेक्चर को सुरू सें तक जरूर देखिए चलीये को कलता हैँ 2 सा ऐने स्कवाठीट अप बलस 3 कॉसे स्कवाठीट हुए का महत्तम और निर्णतमान बताए कभी कभी क्रोल कि सुरुम या पूचेगा फैर मुंक्रिक घृटो. तो minimum नहीं, max का मतलब होता है महत्तम, minimum का मतलब होता है निनतम, तो चलिए, आप समझते हैं, कुछ identities बताए थे, कि we know that sin square theta plus cos square theta वड़ावर क्या होता है, एक, आज के डेट में, वो बच्चा talented नहीं है, जो ये जानता है, कि sin square theta plus cos square theta का मान एक होता है, talented वो बच्चा है, जो समझता है, कि इस एक का मतलब ही sin square theta plus cos square theta होता है, मैं बार-बार समझाता हूँ, भाई मेरे, कि ट्रिंडोर्मेट्री में बहुत सरे बाती होती, बहुत सरे बात, इतना बाती होते हैं, कि आप कमपर लगा कि, यार कितना पढ़े, आपको कुछ मुक्ता ब हमेशा situation क्या खाता है, question क्या काता है, उस पे बातें किया जाता है, चलिए, minimum रूप बादा देखे कि, minimum form क्या, two sin square plus three cos square, हम इसको लिख सकते हैं, two sin square theta, और इस three cos square को लिख सकते हैं, tras tutaj plus a cos bore बच जाएगा, दो कॉमन ले लेंगे इसको डारेक्ट लिक सकते हैं टू साने स्क्वाट ठीटा पलस कॉसे स्क्वाट ठीटा बच जाएगा इधर से क्या कॉस्ट ठीटा नहीं समझेद चली मैं एक स्टेप बढ़ा देता हूँ अपने रूम पे बैठके और इग्जाम में डारेक्ट जाएए बहुत सारा स्टेप कोस्ट का जाता है एंसर डारेक्ट से जिल में आ रखा है से जिल वाले पेपर में ये कोस्ट पूछ रखा था चलीए इसको लिख सकते हैं टू साने स्क्वाट ठीटा पलस टू कोस्ट स्क्वाट ठीटा पलस कोस्ट स्क्वाट ठीटा देखे न ठीरी कोस्ट स्क्वार पूर्णा चाहिए दो इधर से और एक इधर से तीन पूर्गया भाई मेरे आप देखे इस सेम हो गया दो कॉमन लिजिए और 2 common लेने के बाद क्या होगा sin square theta plus cos square theta का value 1, 2 multiply 1 यानि इसका value क्या हो जागा यहां तक का इस term का 2 plus cos square theta और हमने बता रखा था पिछले lecture में या भी मैंने repeat करा है कि cos square theta यानि जो sin का relation होता है वही किसका relation होता है cos का तो चलिए cos square theta तो cos का maximum 1 क्या बताए थे 1 ही होता है तो 1 तो क्या हो जागा 2, 1, 3 यह हो जागा आपका max value minimum push अगर कोई push देग तो इसका minimum आप समझेगा यहां पर थोरा दिमाग लगना minimum अगर push दे और यहां क्या लग रखा है यहां क्या लग रखा है देखिए question में cos square theta अब थेरी में बताए थे sin theta का maximum 1 plus 1 और sin theta का minimum 1 minus 1 अब देखिए जो relation sin का cos से वही relation cos का sin से तो चलिए वहां क्या रखा है cos theta sorry cos square theta square minus 1 थोगा ने maximum क्या होता है 0 क्यों बताए थे कि minus 1 का square करेंगे तो 1 maximum B1 minimum B1 इसलिए concept के लिए कि cos square theta का minimum मान क्या होता 0 तो 3 plus sorry 2 plus 0 क्या हो जागा कोई अगर आपसे max पुछेगा तो 3 होगा कोई आपसे minimum पुछेगा समझी में आगिया भाई मैं बारबार समझाता हूँ वीडियो को last तक देखेगा आपको कहीं प्रब्लम नहीं होगा next question देखिया आपके screen पे लिखा हुआ है if 6 square theta plus 10 square theta वड़ाबर 7 तो theta वड़ाबर वाट theta lies between 0 to 90 0 less than equal to less than 90 तक यानि 0 से 90 के 20 में theta कमान हो सकता है आप option से ही बना सकते थे by option कैसे बनाएंगे exam में option दे रखेगा आप paper में जाना option में theta का वैसा value put करना जो दोनों को solution करने के वाद save हुँन देदें यानि LHS वराबर RHS चलिए एक formula आपको बताए थे या सुचिए या इसको इसी साब से break कीजिए ताकि theta में convert हो जाए और theta में जब भी convert होगा तो जैसे 0, 1, root 3 by 2 या 2 by root 3 या 1 by 2 या 2 by 1 ये सब आएगा चुकिए बताए थे specific angle में चलिए क्या पताए थे कि shake square theta minus 10 square theta बड़ाबर क्या होता किसी एक में convert कर लिजिए देखिए कुछ बाते होती identities जिनको याद करना आपके सिहत के लिए बहुत जरूरी है खासतों से इडवांस जैसे section में तो चलिए shake square theta का फर्मूला यी था या किसी एक में एक में convert कर दिजिए shake square theta का फर्मूला या एक का identities था shake square theta minus 10 लिख देता हो हो है बगल में ताकि आपको problem ना हो shake square theta minus 10 square theta बड़ाबर एक ये होता है ठीक है या तो shake में convert कर लिजिए नहीं तो 10 में अगर हम shake square का value निकलें क्या आगा 1 plus 10 square theta ये हो जागा 1 plus 10 square theta चलिए लिख देता हूँ 1 plus 10 square theta पलस फिर 10 square theta बड़ाबर 7 चलिए ये क्या हो जाएगा 10 square theta दो बार है 2 times तो इसको बोल सकते है 2 10 square theta बड़ाबर क्या होगा ये 1 plus में तुदर जागे क्या होगा minus में ये 6 हो जाएगा तो 2 10 square theta बड़ाबर क्या हो जाएगा 3 यानि 2 से कट जाएगा तो सिधे 10 square theta बढ़ाब क्या होगा 3, तो 10 theta का कोई value पूचेगा तो root 3, अब आता यह root 3 में किसका value होता है, theta आप सुचिए 10 theta, अब root 3 में समझना है, तो किसका होता है 60 का, यानि 1060, ठीटा बढ़ा क्या होगा 60 देखे, अब 60 पूट किजिए 6 square 6 6 का value जिन भाई को नहीं याद होगा, समझा भाई मेरे, जिन भाई को नहीं याद होगा 6 का value या 6 60 का, आप जानो कि 6 किसका होता है, cost का, तो cost 60 का मान पता है, cost 60 का मान पता है 1 by 2, तो हो जागा 2 by 1 और 2 by 1 का मतलब 2, 2 का square क्या होगा, 4 और यहाँ देखिए 10, 10 का करेंगे, तो root 3 होता है 1060, root 3 का square 3 तो 4, 3, 7 यह सब question by option भी बना लेंगे, तो अच्छा ही रहेगा, ठीक है चुकिए आपको समझाना है, लेकिन आप option से hit करना, या मैं बार बार समझार होगे, आप practice करना आप खुद concept क्लियर कर लोगे चलिए question नमद 3 देखिएगा बहुत VBI question है और more times using SSC बोला, if 2 cos theta minus sin theta, बड़ावर 1y root 2 दे रखा है, पूचता है तो 2 sin theta plus cos theta, बड़ावर क्या होगा आप theta से ही बना सकते थे, put करके लेकिन theta का value पूचेगा तब put होगा theta से और नहीं तो आप से सोचना परेगा कि इस theta का इसी साब से मान रखा जाए, ताकि solution करनके 1y root 2 आजाएगा exam में क्या कभी 0 put कि जेगा कभी 30, कभी 45, कभी 60 कभी 90, समय लग जाएगा समय लग जाएगा ना, आप क्या करना इसके बराबर इसको LHS या इसको first equation इसको second equation और देखिए इसके बराबर में कुछ माल लेजी, X, mana या late माना या late, ठेक है? आप देखिए आप सुच ये सुचना पड़ेगा आपको, मैं बार-बार समझा रहा हूँ, कि इस one को बहुत सारे student ये भी लिखते है situation की साब से sin square theta plus cos square theta talented वो बंदा है talented वो बंदा नहीं है, जो लिखता है sin square theta plus cos square theta बराबर एक, कभी-कभी आपको opposite भी सोचना पड़ेगा चलिए, क्या करेंगे? जानते हैं कि sin square theta plus cos square theta अगर होता मेरा, तो value क्या हो जाता? 1 कोशिस किजिए square है, square दिखने रहा आप simple फंदा लगा कर दो, squaring both side squaring both side और LHS को LHS से जुरिए RHS को RHS से जुरिए इसका square करेंगे, देखिए A minus B के whole square A plus B का whole square LHS को LHS से, RHS को RHS जुरिए उपर वाले के square करेंगे, A minus B का whole square A square तो क्या हो जागा, 2 दूना, 4 यानि 4 cos square theta plus B square sin square theta गौर कीजिएगा एक में minus term और एक में plus term है minus 2AB, एक और plus 2AB कहानी क्या होगा, कट जाएगा, आप मत लिखना नहीं तो आप solution कर लेना अब इसको जूर दीजिए, तो क्या हो जागा, 4 sin square theta plus cos square theta अब LHS को तो, यह क्या हो जागा 1y root 2 तो square करेंगे, तो क्या कर सीधे 2 plus x square आप चलिए, कोशिज कीजिए यह वाले term और यह वाले term में क्या, 4 common और sin square या cos square का value क्या होता है, 1 sin square theta plus cos square theta का value, 1 तो यह क्या हो जागा, 4 आप यहाँ सी, 1 तो क्या हो जागा, एक हेस टेप लिख रहा हूँ 5 अब इसका solution कीजिए solution करेंगे, LCM2 9 by 2 solution इसका value क्या हो, 9 by 2 बड़ाबर x square, अब इधर लिख रहा है square इस पर आएगा, तो root चठेगा root 3 का क्या हो जाएगा आप ही बताएगे ना कि अगर यह 9 by 2 है x square है, तो square इस पर root 3 किसका 9 का क्या हो जाएगा 3 वर्गमूल होता है ना का वर्गमूल 3 आइसका root 2 हमसे question में क्या पूछ रखा है तो question में पूछ रखा था कि उस समिकरन का value बताएगे तो क्या हो जाएगा value 3 by root 2 आपका answer यह होगा option में दिया हो रहाएगा option किसा आपसे बनाना है लगम यह option ही सी लिए चुकिए आपको सीखाना है पहला तरीका यह हुआ अगर आपका concept के लिए तो direct आप बना सकते हो दूसरा तरीका इसका दिखिए दूसरा तरीका क्या है? वो हम बताने जा रहा है इसका दूसरा तरीका दिखिएगा क्या है? जब इस टाइप का question आवे और आता ही है ध्यान रखिएगा एक plus में और एक minus में बस दूनों का coefficient लेना है दूनों का coefficient लेना है coefficient लेना है ठीक है? और उसको क्या करना है? square करके जूर देना है संध्यान से समझे एक है और एक का square एक तो 4 एक, 5 ध्यान से समझे एक coefficient लेना है जब इस टाइप का question आएगा तो और LHS को LHS से RHS को RHS यानि left hand side को right hand side से बोलते है ना आने वाली वराबर जाने वाली मतलब जो मान आएगा वो मान जाएगा तो चलिए आप दिखिए उधर से करेंगे 1 by 2 2 का square तो 1 by 2 plus x square इसका solution करेंगे क्या हो जाएगा 2 by 3 by root 2 solution करने के बाद ये आपका कितने असान वे में बन गया इस तरीका का use नहीं करेंगे अगर निकालना है से C तब मैं बता रहा हूँ बस मैं फिर से repeat करता हूँ जब इस टाप का question आएगा एक plus में एक minus में तो आप दिखिएगा कि ये squaring करके simple तरीका direct shortcut अगर बनान exam में hit and trial method से तो बस coefficient लेकर LHS को LHS से जोड़ देना और LHS को LHS से add कर देना चलिए यही question है same question है कि sin theta minus cos theta बड़ाबर 7 upon 13 तो यानि then sin theta plus cos theta का value क्या होगा मैं बार-बार समझा रहा हूँ जब इस step का question आगा कुछ ने करना है आप aspiring बोथ साथ दोनों साइड से किजिए LHS को LHS को LHS को RHS को LHS को जोड़िए इसका value नहीं पता यहाँ पे कुछ मान लिजिलेट कर लिजिए बस calculation कीजिए answer आ जागा लेकिन exam में problem होगा exam के हिसाब से talented roller का नहीं जो question बना दे talented roller का है जो question का देखे और answer करे यानि hit and trial method का use करे चुकि बार-बार समझा रहा हूँ एक ही बात कि question ज्यादा रहता है समय कम रहता है तो वहाँ पे आपका strategy बहुत बड़ा जरूरी है एक का square एक और इधर भी यह करेंगे इसका को बें दोनों को जोर देंगे इससे भी कर देंगे तो यह value कितना हो जाएगा 2 हो जाएगा बड़ाबर 7 by 13 का करें क्या होगा 49 by 169 पलस x square देखिए 7 का square यह 13 simple समझे कुछ squaring value कुछ q value कुछ q root value कुछ square root value यह सब आपको याद होना जरूरी है आज की डेट में अगर याद नहीं रहेगा तो problem होगा मैं बार बार समझा रहा हूँ mathematics में कुछ data आईसा होता है जिसे याद करना आपके लिए ही अच्छा रहेगा नहीं भी याद कीज़े कोई दिक्कत नहीं लेकिन exam में अगर आजाएगा आप रब कीज़ेगा तब तक समय आपका खुद लैप्स होगा कुछ अपना भी strategy जरूरी है आज के date में सक्सेस अगर होना है तब ठीक है तो चलिए बता रहा है आप इसका solution कर लिजिए इधर भेद दीजिए ये minus आजाएगा ये simple तरीका या उसको x square रखिए इधर क्या आगा 169 टूजा तो 169 ऐसे सो simple रहेए डेर सदुना 300 आप इधर बत जाएगा कितना 29 दुना 38 यानि कितना हो जाएगा 338 डेरेक्ट करेंगे 338-49 169 बराबर x square आप 330 में से यानि 338 में से आप 49 सब्ट्रेक्ट कीजिए तो कही ने कही जब भी भेलू आगा तो इसका वर्मूल रूप में आगा तो घटा लिजिए 18 में से 9 जाएगा तो 9 आप देखिए ये बच जाएगा 12 यानि 2 और 2 में से नहीं जाएगा 12 और 12 में से कितना जाएगा 4 तो कितना बचेगा 8 आप इधर क्या बच जाएगा 3 है तो यानि 289 बराबर x square तो इसलिए क्या हो जाएगा रूट जाएगा किसका होता 17 बाई 13 यानि 17 बाई क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा इस ताप से बनाएगे मैं बादा सामद 3 और 4 एक भराइटी का मैंने कोशन दे रखा था जाएगा इस टाप का कोशन आएगा तो आपको efficient लेना LHS को LHS से RHS को RHS से जोड़ देना है लेकिन याद रखना squaring करना है reason क्या है squaring इसलिए करेंगे sin square theta plus cos square theta का भालू एक होता ने तो आप process से बना लेना ठीक है ये चार कोशन हमने बताया तो जिन लोगों को लिखना लिख सकते हैं या screenshot लेना है तो ले सकते हैं ठीक है अगर किसी भी तरह का problem होगा तो comment box में जरूर लिखेगा चलिए friends net question आपके screen पे लिखा हुआ है और समझते हैं बोला है क्या sec x sec y plus 10 x 10 y का whole square minus sec x 10 y plus 10 x sec y का whole square का value बताये समझते हैं देखने से लग रहा है squaring both side है कहने कम होते square है तो आप लगाई एक बार a plus b के whole square एक बार a minus b के whole square एक बार a minus b के whole square इस minus वाले term से इस term के परतेक term में क्या होगा multiply होगा बहुत सारे student इसको क्या करेंगे a plus b के whole square पर बनाएंगे बहुत अच्छा वात है आप बनाईए वो student अच्छा लाएगा बनाने के लिए उन student के लिए जो शुरुआती period में है लेकिन जिन लोग का practice अच्छा से है अगर वो लोग इस इन सब जैसे question पर अगर समय lapse करते हैं तो समझे आप में कहीं कमी है ठीक है तो चलिए दोस्त बात करते हैं इसको a मानिए पूरे टर्म को इस वाले टर्म को पूरा b मानिए फिर इसी तरे का इस टर्म को a मानिए और इस टर्म को b मानिए समझाने के लिए बता रहा हूँ लेकिन आपको exam में इसा नहीं करना है आपको exam में समझधार ही रहता है ठीक है क्या होगा ck² x देखें दियान से क्या होगा ck² x ck² y यहीपे कर रहा हैं देखेंगा dHand से डियान से 10² x 10² y आप देखेंगा क्या होगा यहीपे step काट रहा हूँ आप देखेगा ध्यान से पलस ट्वे भी और यहाँ भी पलस ट्वे भी लेगी इस माइनस वाले टर्म से multiply तो वो बंदा क्या होगा पलस माइनस कट हो जाएगा आप चलिए इसको देखे solution कर दें यह भी क्या हो जाएगा से के स्क्वार एक्स 10 स्क्वार Y यहाँ भी हो जाएगा 10 स्क्वार X सेक्वार Y आप देखेगा धियान से इस माइनस टर्म से अगर परत्यक टर्म में multiply होगा तो यह भी क्या हो जाएगा माइनस आप कहानी क्या होगा भाई मेरे देखेए कुछन देखें यहीं पर सिंपल हो गया है यही सब स्टेटिजी माइने रखता है एक्जाम में कि आप कैसे कुछन को ड्रैप करते हो मैंने सुचना आप जितना अच्छा सुचोगे हो उतना जल्दी आप आंसर दोगे चलो बन गया सिंपल भंडा 10x 10 10 10 कुछ कॉमन लिना का कुछिस कीजिए ताकी आपका बात बने देखें 10 k सकॉर अक्स यहां भी है 10 k सकॉर इक्स यहां भी है पॉनले लीजिए 10 k सकॉर अक्स कॉमन लेगे क्या बज़ा वासन पहला भंडा आप देखिए आप सुचिए next वाले term में यह term और यह term का is हो गया इस term में देखिए उधर भी 10 square x है ध्यान से देखिए अब ध्यान से देखिएगा समझ में जागा उधर भी 10 square x है और इधर भी 10 square x है तो आप 10 square x को मल ले आप देखिएगा minus plus सुचेंगे बाद में पहले आप यह सुचिए तो क्या बज़ेगा 10 square y अब minus c square y लेकिन आपको पता है कि c square x minus 10 square x का भैलू एक होता है c square theta minus 10 square theta का भैलू एक होता है इस format में और इस format देखिए different है यहाँ 10 बाद में यहाँ 10 पहले आगया format होता है जैसे sin square theta plus cos square theta का एक होता है उसी परकार c square theta minus 10 square theta का भैलू एक होता है तो इसको पहले minus करना एक को minus मना एक को plus आप यहाँ से minus common ले लेजिए जब यह common लेजिएगा यह term दर आजाएगा c square y minus 10 square y ठीक है आप सुचिए इसका value एक होता है और इसका value एक होता है और एक से multiply करेंगे तो मान में फरक नहीं परेगा यानि ज़स्सम तस हो जाएगा आप देखिए term क्या बच्छा c square x minus 10 square x और c square theta minus 10 square theta का भैलू क्या होता है एक होता है simple funda देखिए कितना असान में बढ़ा है next question देखिए इस theta एक acute angle है अगर theta noon कोनो मतलब 0-90 के बीच में तो cos square theta plus cos 2d power 4 theta बढ़ावर 1 तो 10 square theta plus 10 2d power 4 theta का मान बताइए आप इसको drive किजिए आप सुचिए किसी भी बे में यह देखिए यह को सुचिए अगर हम इसको cos 2d power 4 theta करते हैं तो उधर जागे क्या है 1-cos square theta 1-cos square theta क्या होता है भाई मेरे sin square theta आप देखिए उधर 10 format है तो cos is की 10 बनाने मैं बार-बार समझा रहा हूँ ट्रिगो में situation किसाब से concept लगता है 4 है बंदा है 2 बंदे को उधर भेज़ दीजिए क्या बचेगा cos square theta इधर चुकि इसको लिख सकते थे न cos square theta into cos square theta कोई एक term को भेज़ दीजिए उधर तो by में जाएगा इन्यापन और sin by cos क्या होता 10 और square लगा तो क्या हो जागा 10 square theta आप क्या सिखे कि cos square theta पे 10 square theta बराबर हो सकता या इस 10 square theta पे cos square theta बराबर हो सकता है आप देखिए सलूसन कीजिए क्या है 10 square theta इस 10 के जागा क्या लिख सकते है cos square theta पलस आप देखिए 10 जब 10 square हो रहा तो cos square हो जागा है ध्यान से देखेगा 2 पे 2 हो रहा है तो 4 होगा तो यह धर भी 2 बढ़ेगा यहाँ पे क्या हो जाग cos to repower 4 theta और इसका ही value दे रखा समिक्रण में यह भी value क्या हो जागा एक हो जागा देखेगा है कितने simple तरीका सी question solution कर रहा है तो जिन लोगों को लिखना लिख सकते है या screenshot लेना है तो ले सकते है board पे question लिखा हुआ है और ध्यान से सुनिएगा कि C A minus cos A का को दूर किजिए बहुत सारे student करते है sign यह देता कभी कभी ठीटा के जगा confusion में आता है नहीं वहाँ पे confusion नहीं रहना है ठीटा के जगा आप कुछ भी put कर सकते हो A, B, C, D, Alpha, Gamma, Beta कुछ भी वो coding किया हुआ लेकि हम ठीटा ही लेते हैं लिए चुकि अच्छा राता है शुरू सही पढ़ते हैं ठीटा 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 चलिए देखे यह 9th, 10th कलास का question है लेकिन वहाँ क्या करते थे बड़े-बड़े concept में बड़े-बड़े page में पढ़ते थे नवित्ता जो बोलते थे नहीं पढ़ते हैं page भर-भर के solution करते थे जितना बड़ा हो जाया जितना बड़ा हो जाया गुरू जी खुश कर देंगे लेकिन नहीं यहां वो बात नहीं है exam है competitive है हर question के लिए equal mark है तो वहाँ पे strategy आपका अच्छा होना चाहिए चलिए इसको दखिए solution कीजिए a-b के hollow square plus इसको भी solution कीजिए a-b क shining square और उसको भी solution कीजिए a-b के hollow square अव उसके बाद इस plus वाले term से इस term में होगा multiply इस minus वाले term से क्या होगा उस minus वाले term में होगा तो क्या देखिएगैं इसको तोरेंगे तो क्या बनेगा Ck square A minus cos square A ध्यान से देखिएगा स्वरी, plus अब minus 2 A भी तो minus 2 Ck into cos A ये इस term का value हो गया plus इस term का solution कर रहा हूं में देखिएगा cos A A minus B value square ये सब कुछ बाते याद होनी चाहिए A minus B value square A square plus B square minus 2 A B cos square A plus sin square A minus 2 cos A into sin A आप देखिए इसका बात करते हैं फिर देखिए इसका solution कर रहा है तो क्या हो जागा cos square A plus 10 A square A minus 2 A B तो 2 cot into 10 A लेकिन देखिएगा इस term से करेंगे पहला बार plus plus minus minus देखिएगा plus फिर plus minus minus हो जागा यहाँ पे आप देखिएगा फिर क्या होता है minus to be a plus minus minus रहा जागा अब यहाँ वाले term देखिए minus से दूनों term तीन term में अपना multiply होगा तो minus यहाँ minus लगा देगे फिर minus क्या होगा minus plus minus फिर minus minus plus अब कुशिस किजिए कहीं से कट जाए या कुछ common आ जाए देखिए यहाँ से के स्क्वारे है अब कॉंसेप्ट जानदे से के स्क्वारे minus 10 स्क्वारे यानि से के स्क्वार टीटा minus 10 स्क्वार टीटा का भेलू यह term और यह term मिलके क्या बनाया एक याद रखिएगा इस term को देखिए क्या है कॉस स्क्वारे तो सूचिए कि cos के साथ किसका relation होता है 10 का sorry, sin का sin कहां, कहीं दिखने रहा है तो चलिए इसको लिख दीजे क्या C के square plus 10 square value क्या हो गया एक, इस term को सूचिए पहले आप कुछ काट लिजे अच्छा रहेगा इस term को सूचिए यहां से यहां तक इस term को सूचिए और इस term को सूचिए कुछ कट रहा है यह कुछ common हो रहा है नहीं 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 हो रहा है देखिए यहां 2 C के into cos A है plus cos square A है minus sin square A है minus 2 cos A into sin A है फिर minus cos A minus 10 A है फिर plus 2 cos A into 10 A है कुछ common दिखने रहा है तो उस स्थिती में क्या करेंगे identities आपको याद होना जरूरी है जैसे sin A square theta plus cos A square theta का value एक होता है shk square theta minus shk square theta minus 10 A square theta का value क्या होता है एक उन सब term का use करना होगा ठीक है तो देखते तो देखिए आप identities नहीं जिन लोग कुछ समझ में आ रहा होगा तो ये भी concept बताए थे कि जैसे sin A into cos A square का मान क्या होता है एक अब वो वाला condition का use किजिए तो चलिए shk square यहाँ दिख रहा है ज्यान से देखिएगा shk square यहाँ दिख रहा है आप देखिएगा shk कहीं नहीं दिख रहा है shk के बाद फिर निक्स shk नहीं है तो जानते है shk और 10 A क्या होता है एक होता है तो ये वाले term और ये वाले term क्या होजा आपका कट जाएगा आप देखिए cosis square है तो cosis कीजिए जोगो जानते है साने सक्वार एजा सब्सक्राइब आफा प्लस आफा सब्सक्राइब एक आप देखिए यह माइनस हो गया तो चेक कर लिजेगा शाइन आप हम बता रहे हैं कि मैं माइनस यहाँ पर क्यू लिखा आप समझेगा यह क्या होता A² प्लस B² माइनस 2 भी तो पलस वाला पलस ही न रहेगा समझे कहां पे सही किये थे या कहां पे गलत किये थे समझे ना आप मैं कुछ बाती इस हिसाब से लिखूंगा ताकि आपको लगेगा कैसर क्या लिख दिए बाद में उस बात को मैं सही करूंगा रिजन क्या है ताकि आपका कंसेप्ट किलियर हो और वीडियो पे जो होता है न जो सीलापन बन देखने का पागलपन जिसको बोलते हैं वो ची जलकना चाहिए तो चले ये भी क्या हो जाएगा एक हो जाएगा ये भी कर जाएगा आप देखिए से के और कॉस से ये भी क्या हो होता है को सायन मिलके एख होता है गोट मिलकर क्या होता है यह वाले term यह वाला term क्या हो जाएगा कट जाएगा आफ क्या बचा कर भी हो देखार में है कर देखा दो दूसरा देखे fins इसका मैं दूसरा तरीका बताने जा रहा हूं ध्यान से समझेगा simple फंडा दिखेगा कि a-b का हले स्क्वार फिर पलस a-b का हले स्क्वार फिर minus a-b का हले स्क्वार alternate change हो एक पलस फिर अगला पलस यानि alternate तरीका से आवे तो क्या करना है दिखेगा यहाँ भी minus यहाँ भी minus यहाँ भी minus यहाँ भी minus तीनो टर्म माइनस में पलस के बाद फिर minus फिर पलस इस ही साब से contribute रहेगा तो उस परस्थिती में हमेशा उसका value क्या होगा एक होगा कैसे तो कहानी खता हूँ आप पलस माइनस के करन क्या होगा हमेशा इस टाइप का एंसर क्या कीजिएगा एक होता है तो होता है इसको देखे यदि ठीटा का नीन को नौ और 7 साइन स्कार ठीटा पलस 3 कॉस स्कार ठीटा बड़ा वर 4 तो 10 ठीटा 10 theta कहने का मतलब यह हुआ high कि theta का value put कर दीजिए तो theta किसी जानेंगे चलिए हम क्या करेंगे जब भी इस type का question में आया है तो मैं बार-बार समझाओ कि minimum form में लिखिए इसको लिख सकते हैं 4 sin square theta plus 3 cos square theta plus 3 cos square theta बड़ाबर 4 क्यों चुकि पता है यहाँ पता है आपको sorry इसको sin के form में होगा यह वाल एक्टर में common हो जाएगा 3 और sin square theta plus cos square theta क्या होता है भाई 1 होता है तो क्या होता है भाई यहाँ से 3 हो जाएगा समझे ध्यान से 3 हो जाएगा होगा नहों आप देखिए उतर 3 जाएगा तो क्या जाएगा तो 4 sin square theta अब आप 3 3 उतर जाएगा 4 minus 3 यानी 1 आप कोई पूछेगा sin square theta का मान बताए तो 1y4 तो बुलेगा sin theta का value बताए तो 1y4 रूट चारेगा तो क्या होता है 1y2 आप 1y2 है तो theta में किसका होता है तो theta में 30 degree का होता है इसलिए आप root करें 1030 1030 का मतलग क्या होता है 1y root 3 अगर 1060 आता तो root 3 by 1 आप देखिए question ये और ये बहुत भी भी आ है ये question आता है जामे radian को degree में या कभी degree को radian में मैं दोनों variety लिख रखाऊ हूँ आपको board पे आपको समझना एक वार radian पे दे रखाऊ हूँ question और एक वार degree में बोला 3 pi by 2 ये pi का symbol होता है 3 pi by 2 3 pi upon 2 radian का मान degree में बता है radian का symbol क्या होता है जैसे कोई संख्यार है गा x उस पे इस इस इसाब से लिख देंगे छोटा सा सी तो radian हो गया या x है इस पे छोटा सा बुंदा देंगे डिगरी में हो जागा ये symbol आपको पता होना चाहिए चलिए दोस्त देखे याद रखेगा जब भी radian को डिगरी में आवे या degree को डिगरी में तो किसी एक मान को याद कर लिजेगा अच्छा रहेगा है डिगरी का मतलब क्या होता है एक सो डिगरी का मतलब क्या होता है और radian का मतलब क्या होता है तो दोनों के बीच डिफ्रेंस में है कि डिगरी और radian में को बढ़ा है radian का मतलब यह हुआ और डिगृरी का मतलई है कि जो अंस के फोर्म में रहगा, एक दम पार्टिकुलर रूप में रहगा, जिसे जानते हैं, एक तिरभूज के तीनो कुनो को अमान 180 डिगृ होता है, तो वही बात जिसे आपका नाम हुआ, कुछ भी नाम हुआ, और उसका अपसौर्ट फोर्म लि किया जाता है रेडियन को डिग्री में बदलने के लिए 180 बटा पाई से क्या जाता है गुना क्या था हम इदर लिख दे रहा हूं रेडियन को डिग्री में बदलने के लिए 180 बटा पाई से गुना करते है एक याद रखे उसका पोजिट कर लिजे कभी होगा पुछेगा डिग्री में तो डिग्री को डिग्री में बदलने के सिद्धे ए 180 बटा पाई है तो पाई अपन 180 से क्या कर दें उसमें गुना करेंगे देखिए पाई से पाई कट जाएगा आपका ये कट जाएगा अन्नौतिया सद्ध्या दूसा 70 डिग्री तो डिग्री रेडियन के पेच्छा बस वही बता आए थे जब इस बात को लिख ली जागा नोट में कि रेडियन को डिग्री में बदलने के लिए 180 बटा पाई यहां क्या हो जागा पाई अपन 180 इसको काट ये काट रहें का तरीका आपको पता नहीं देखिए पंद्रह पच्छे पच्छत्तर और पंद्रह ब तक रेडियन में तो डिग्री का सिंबल वो हता है अपंद्रह च्छत चरण हो जाद हम ब्रैद को अच्छता रहें देखिए गारे आज 10 कोशन कराया है या जो भी कोशन कराया हूं में आप उसको सुरू से अंतक दिखेगा एक कॉपी पे लिखेगा अच्छा रहाएगा और फिर नेक्स लेक्चर में हम प्रैक्टिस से ठीले के आऊंगा अई बहुत सारी कोशन कराना है आज तो नॉर्मल कोशन था कल इसे भ तक दिखेगा और कॉमेंट जरूर किजिएगा वीडियो को लाइक जरूर किजिएगा और मेरे यूट्यूब चैनल एके सफलता केमपस को सब्सक्राइब करना न भूले थैंक यू अल्दा बेस्ट